Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो गाइस? I hope सभी मजे में होंगे और बढ़िया तरीके से सारे चैप्टर्स को कंप्लीट कर रहे होंगे। चलो सो आज हम अगेन हमारे उसी चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, बट जो ये हमारा फोर्थ चैप्टर बड़े ही लंबे टाइम से चल रहा था, इस चैप्टर का आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही न्यू टॉपिक जो कि है हमारा third topic, Indian tradition of performing art. तो गाइस मैंने आप लोगों को बताया हुआ था कि विजुअल आर्ट क्या होता है, आंखों से देखने वाली सारे आर्ट के बारे में हम लोगों ने चार लेक्चर्स के अंदर हमने बढ़िया तरीके से कंप्लीट कर लिया। अब हम आज से स्टार्ट करने वाले हैं परफॉर्मिंग आर्ट की तरफ, ठीक है। परफॉर्मिंग आर्ट क्या होता है, किस तरह से होता है, उसके अंदर के बहुत सारे पार्ट्स हैं, उन सभी चीज़ों को हम बहुत ही मज़ेदार तरीके से कंप्लीट करने वाले हैं। ओके, सो आपको लास्ट तक बने रहना है। ये है हमारा लेक्चर नंबर फाइव। और अगर आप लोगों को कभी भी किसी भी चीज़ से रिलेटेड डाउट हो, स्टडी रिलेटेड डाउट हो, मेरे सब्जेक्ट से रिलेटेड डाउट हो, तो यहाँ मेरी इंस्टा आईडी है, आप मुझे यहाँ पर डीएम कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ये देख सकते हो आप लोग, अगर आप लोगों को नोट्स चाहिए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दो कि मैम हमें नोट्स चाहिए, तो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। ओके, चलो सो आगे बढ़ते हैं आज के लेक्चर की तरफ, जो कि है हमारा परफॉर्मिंग आर्ट। बच्चों परफॉर्मिंग आर्ट क्या होता है? सबने कभी ना कभी डांस किया है, कभी ना कभी किसी भी तरह का डांस किया है, कोई भी झिंगा लाला या चिमट बाग डमडम <laughs> इस तरह का कोई भी डांस किया है क्या आप सभी ने? तो जब भी आप कोई भी डांस करते हो या कोई भी सॉन्ग गाते हो, कोई भी म्यूजिक गाते हो, कुछ भी परफॉर्म करते हो, कोई भी इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हो, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं ना जिन्हें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स को ना प्ले करना बहुत ज़्यादा पसंद है, यूज़ करना उन्हें बहुत अच्छी तरीके से उसे यूज़ करना आता है, या फिर उसके बहुत सारे सुंदर सुंदर जो लिरिक्स वगैरह होते हैं वो बनाते, बहुत सारे लोग लिखते हैं। तो इस तरह की चीज़ें क्या आप सभी ने किया है, कौन कौन किया है वो कमेंट में ज़रूर से बताना, या फिर मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम पे ज़रूर से बताना कि हाँ हमने डांस किया है और हम ट्रेडिशनल डांस करते हैं, या फिर हम क्लासिकल डांस करते हैं, या फिर हम फोक डांस करते हैं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। चलो तो परफॉर्मिंग डांस क्या होता है बच्चों? परफॉर्मिंग सॉरी परफॉर्मिंग डांस नहीं, परफॉर्मिंग आर्ट क्या होता है बच्चों? उसके अंदर बेसिकली डांस ही होता है, ठीक है, बेसिकली डांस ही होता है, बट इसमें भी परफॉर्मिंग आर्ट में भी टू मेजर टाइप्स आ जाते हैं, ठीक है। सबसे दो मेन टाइप आ जाते हैं। दो मेन टाइप कौन से हो जाएंगे बच्चों? मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग के लेक्चर्स में भी बताया हुआ था कि हमारे पास क्या होता है, दो हमेशा से दो तरीके का होता है, folk classical. Folk classical, folk क्या होता है? Without rule and regulation. Classical क्या होता है? रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ में, ठीक है। फोक क्या होता है? विदाउट रूल एंड रेगुलेशन, ठीक है।
ट्रेडिशनल है बट उसमें कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं है, और जो क्लासिकल है वो भी ट्रेडिशनल है बट बट उसके अंदर होते हैं बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन, और उन्हें ही फॉलो करके हमें उस डांस को या फिर हमें उस भी कोई भी आर्ट हो उसे हमें परफॉर्म करना होता है, ठीक है। ध्यान में आ गया, समझ में आ गया। जब भी अगर आपको आ गया परफॉर्मिंग आर्ट के बारे में अगर कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को आ गया तो आप क्या करेंगे, तुरंत से डिफाइन कर देंगे कि किसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर क्या होता है, फिर उसके कुछ बेस्ट एग्जाम्पल्स लिख देना। सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाली हूँ, ठीक है। चलो, सो सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं हमारे ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट, मतलब जो हमारा सबसे फोक आर्ट, ठीक है। पहले हम लोग जानेंगे फोक आर्ट की तरफ, tradition of performing folk art, ठीक है। फोक आर्ट क्या होता है, मैंने अभी अभी बताया आप लोगों को कि क्या होता है, उसके अंदर कोई रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं होता, बट वो भी क्या होता है, हमारा ट्रेडिशनल डांस या ट्रेडिशनल परफॉर्मेंस ही होता है, ट्रेडिशनल आर्ट ही होता है, ठीक है। जो भी जैसे अगर आप लोगों को इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है, आप सभी में आप सभी ने कभी ना कभी पोवाड़ा सुना है, या फिर अगर नहीं सुना है आपने तो आप पोवाड़ा सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब वगैरह पे सर्च कर सकते हैं, गूगल पे आप सर्च कर सके तो आप लोगों को पता चलेगा कि पोवाड़ा क्या होता है। तो मैं भी यहाँ पर आप लोगों को बता रही हूँ, बट पोवाड़ा एक बार सुन लेना, शिवाजी महाराज का पोवाड़ा आप सुनना। तो वो पोवाड़े में आपको क्या पता चलेगा बच्चों, पता है उनकी जो वीर कथा है, उनकी जो पूरी जो जीवन की कथा है, उन्होंने क्या क्या चीज़ें की, किस तरह से कौन सी चीज़ें की, उनकी जो पूरी लाइफ जर्नी है उस चीज़ को सॉन्ग के माध्यम से आपके सामने प्रेजेंट करता है कौन, पोवाड़ा, ठीक है। तो वो हमारे ट्रेडिशन को बताता है, ठीक है, वो हमारे हिस्ट्री को बता रहे हैं, लेकिन उसमें हमें क्या पता चल रहा है, वो कोई एक आम, अलग तरह का नहीं है, बट वो हमें ये समझ ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं, एक सॉन्ग के माध्यम से हमें एक पूरी स्टोरी बता रहे हैं, ठीक है, जो कि हमारा ही ट्रेडिशनल है, ठीक है, जो ही हमारा ही ट्रेडिशन है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट आप फेस्टिवल्स देख सकते हैं, दशहरा वगैरह आप देख सकते हैं, या फिर आप बहुत सारे अलग अलग डांसेस को देख सकते हैं, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट डांसेस को आप देख सकते हैं, जिसके अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें करनी होती है, ठीक है। बहुत सारी सुंदर सुंदर आप परफॉर्मेंस करते हैं, बट उसके अंदर आपको ऐसा नहीं रहता है कि आपको पर्टिकुलर उसी रूल को फॉलो करके करना है, ठीक है। जब भी आपको without rule and regulation chill मार के आप अपने ट्रेडिशन को फॉलो कर रहे हैं, ट्रेडिशनल डांस को कर रहे हैं या ट्रेडिशनल म्यूजिक को यूज़ कर रहे हैं, साथ ही साथ जो डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स को प्ले करने का जो तरीका होता है, ये सारी चीज़ें किसके अंदर आ जाता है, फोक परफॉर्मिंग आर्ट के अंदर आ जाता है, ठीक है, याद रख लेना है। कुछ एग्जाम्पल्स को यहाँ पर ध्यान में रख लो, पोवाड़ा जैसे मैंने आप लोगों को बता दिया। उसके बाद कोली डांस, कोली डांस पता है सभी बच्चों आप लोगों को, अगर आप महाराष्ट्र के अंदर रहते हो, मुंबई के अंदर अगर आप रहते हो और मुंबई के अंदर आप एकदम जो अंदर के जो महाराष्ट्र साइड में जो एकदम डीप अंदर के गांव जो है, पर्टिकुलर गांव साइड के जो लोग होते हैं उन्हें बहुत अच्छी तरह से पता होगा। और या फिर कोली कास्ट, कोली कास्ट भी हो, कोली एक कास्ट है, ठीक है, शायद वो आदिवासी होते हैं। सो उन, उनका जो ट्रेडिशन होता है ना, बहुत सुंदर तरीके का वो डांस करते हैं, और मैंने भी वो डांस किया हुआ है। हमारे वो उनका वो एक आदिवासी दिवस होता है, सो वो दिवस मनाने मनाते हैं, सभी स्कूल सेलिब्रेट करता है वो डेट को। सो उस टाइम पर ना अलग अलग तरह के पोशाक पहनने देते हैं और फिर बहुत सारे सुंदर सुंदर अलग अलग डांस हमें सिखाया जाता था, उस डांस को परफॉर्म करते थे। तो बहुत सुंदर तरीके का वो डांस होता है, उसमें बहुत सारे अलग अलग मूव्स होते हैं, बहुत सारे अलग अलग चीज़ें बनाते हैं वो लोग, खुद से बनाते हैं। उनके अंदर ऐसा कुछ नहीं होता है कि हाँ हमें पर्टिकुलर रूल्स को ही फॉलो करना है। उन्होंने अपना डांस, उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस खुद से बनाई हुई है। ऐसे बहुत सारे सॉन्ग्स भी होते हैं, ऐसे बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को नॉर्मली देखने मिल जाएंगी जो कि हमारा ट्रेडिशन है, बट उसके अंदर कोई ऐसा नहीं है कि आपको बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना है, ठीक है। उसके बाद हाँ आ, कीर्तन, कीर्तन जो हमारा हम नॉर्मली जो कीर्तन, भजन, कीर्तन ये सब चीज़ें जो सुनते हैं वो क्या है, वो हमारा ट्रेडिशन है, वो हमारे इंडिया का ट्रेडिशन है, वो हमें हमारे कल्चर के बारे में गाइड करता है, कल्चर के बारे में बताता है। हम अगर कोई भी भगवान का कीर्तन कर रहे हैं, भजन कर रहे हैं, तो वो चीज़ों से हमें हमारा ट्रेडिशन पता चलता है। पर उसके अंदर कोई रूल्स रहता है क्या कि नहीं हमें ये चीज़ें ही करनी है या फिर इसी तरह का होना चाहिए, ऐसा नहीं होता। हम जिस तरह से चाहे उस तरह से भगवान की प्रार्थना करें, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप याद रख सकते हो, ठीक है। दशावतार, ये भी कुछ चीज़ें होती है जो कि मनाई जाती है, सेलिब्रेट की जाती है। इस तरह के बहुत सारे फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट किया जाता है, ऐसे बहुत सारे डांसेस को, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स को प्ले किया जाता है, सॉन्ग्स को गाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें किसके अंदर आ जाता है, फोक परफॉर्मिंग आर्ट की तरफ, ठीक है। समझा, एकदम अच्छी तरह से समझा, इजीली समझ जाएगा। ध्यान में इतना रखो कि जिसके जो हमारा ट्रेडिशनल आर्ट है बट उसके अंदर रूल्स नहीं, क्या हो जाता है, फोक आर्ट, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जो कि है classical, same tradition of performing classical, sorry tradition of classical performing art, ठीक है, tradition of classical performing art. अभी अभी मैंने क्या बताया था, फोक परफॉर्मिंग आर्ट बताया, बताया हुआ था, बट मैंने स्टार्टिंग में क्या बताया था, किसके अंदर रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, क्लासिकल के अंदर रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। तो उन्हीं रूल्स एंड रेगुलेशन को हमें डीपली पढ़ना पड़ेगा क्योंकि बहुत लंबा टॉपिक है, ठीक है। चलो इत्मीनान से शांत मन को एकदम चिल मार के बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे, ओके। चलो अब यहाँ पर हम देखेंगे कि परफॉर्म, ये क्लासिकल परफॉर्मिंग आर्ट क्या होता है। आप लोगों ने कभी कथक डांस देखा हुआ है, भरतनाट्यम देखा हुआ है, देखा हुआ है कि नहीं देखा हुआ है? मैंने कभी किया नहीं है, बट मेरी ना मासी की सिस्टर, मतलब मासी की बेटी जो कि मेरी सिस्टर ही है, ठीक है, तो उसे वो भरतनाट्यम प्ले करती है, भरतनाट्यम डांस करती है वो, उनके स्कूल्स में ऐसा सिखाया जाता है। और फिर वो पूरा कॉस्ट्यूम, आपको पता है वो जो कॉस्ट्यूम होता है ना, वो पूरा का पूरा वो ड्रेसअप करना भी एक बहुत बड़ा आर्ट है और एक बहुत बड़ा आ, बोलते हैं ना महारत है, क्योंकि उससे वो सब कुछ एकदम प्रॉपर होना चाहिए। उनकी जो आई लाइनर्स होते हैं, उनकी जो हर एक चीज़ जो पूरा नीट एंड क्लीन एकदम प्रॉपर वे में होना चाहिए। कोई भी मुंह उठा के कुछ भी तरह से जाके इस तरह का डांस परफॉर्म नहीं कर सकता है, समझे? तो उसके अंदर क्या है, उसके अंदर बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है जो कि उन्हें एकदम प्रॉपर तरीके से फॉलो करना पड़ता है। वो हाथों को अगर इस तरह से रखने बोला है तो वो इसी तरह से रखेंगे, कोई और तरह से नहीं रख सकते, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा उसके अंदर रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, उन सभी रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करने के बाद ही कोई क्लासिकल डांस परफॉर्म कर सकता है या फिर कोई भी क्लासिकल म्यूजिक परफॉर्म कर सकता है। क्लासिकल म्यूजिक जो होता है, सॉन्ग्स, वो ऐसे क्लासिक, अगर आप क्लासिकल शास्त्रीय संगीत बोला जाता है, ऐसे शास्त्रीय संगीत को ना कोई भी रैंडम पर्सन नहीं प्ले कर सकता है, कोई भी रैंडम पर्सन नहीं गा सकता है। उसके लिए उस चीज़ के अंदर बहुत प्रैक्टिस लगती है, बहुत ज़्यादा लेवल की प्रैक्टिस लगती है उसके अंदर। तो इसी की वजह से बहुत ज़्यादा क्लासिकल सिंगर्स नहीं होते हैं और ज़्यादातर नॉर्मली लोग जो बहुत ज़्यादा सीखने के बाद जो बहुत बड़े-बड़े उन्हें उस्ताद कहा जाता है, ठीक है। सो इस तरह की चीज़ें, इन चीज़ों के अंदर बहुत सारी चीज़ें हो जाती है, बहुत कुछ फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। सो ये याद रख लेना है आपको, ओके। चलो, तो जो क्लासिकल परफॉर्मिंग आर्ट है उसके अंदर जो नाट्य शास्त्र है, ठीक है, नाट्य शास्त्र जो है उसे किसने लिखा हुआ था? उसे लिखा हुआ था, हाँ, भारत, हाँ, भारत मुनि जी ने, ठीक है, भारत मुनि जी ने इस चीज़ को नाट्य शास्त्र के बारे में उन्होंने लिखा हुआ था। और इसके साथ साथ इसके अंदर बहुत सारे मूड्स होते हैं, इस चीज़ को भी उन्होंने बताया हुआ था। मूड्स मतलब क्या होता है बच्चों, जब भी आप नॉर्मल मूड आपका, ठीक है, नॉर्मल मूड का एग्जाम्पल ले लेते हैं, कभी कभी आप बहुत ज़्यादा हंसते हैं, ठीक है, या फिर कभी-कभी आप लोगों को हंसा देते हैं, ठीक है, आपकी बातों से लोगों को हंसी आ जाती है, लोगों को आपसे एकदम अट्रैक्शन हो जाता है कि हाँ भाई ये कितना बोलता है या फिर कितना बोलती है, ये कितना हंसाती है, इस तरह की चीज़ें होती है। कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा गुस्से हो जाते हो, कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा अफ्रेड हो जाते हो, कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा डर जाते हो, ठीक है, अलग-अलग तरह की चीज़ें। आप एक ही चीज़ के अंदर कभी-कभी आप बहुत शांत रह जाते हो, ठीक है, या फिर आपको देखकर लोग एकदम शांत हो जाए, इस तरह का स्वभाव होता है। बहुत सारे लोगों का ऐसा स्वभाव होता है कि बहुत काम होते हैं। मैं ऐसी नहीं हूँ, मुझे बहुत बड़बड़ करना पसंद है, मुझे बहुत सारे लोगों से बातें करना पसंद है, मस्ती करना पसंद है, मैं शांत नहीं रह सकती, ठीक है। सो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो बोल नहीं सकते, वो शांति शांति से एकदम उन्हें रहना पसंद होता है, ठीक है। तो इस तरह के क्या होते हैं, लोगों के अंदर लोगों के मूड्स होते हैं, लोगों की भावनाएं होती है, रस होता है, ठीक है। सो जो ये रस का पार्ट है, ठीक है, हास्य रस, विभत्स रस, ठीक है, ये रस जो है ना, ये मैंने मेरे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, ट्वेल्थ और इलेवेंथ दोनों स्टैंडर्ड में हम लोगों को ना, मैंने मतलब मैं साइंस स्टूडेंट हूँ तो साइंस में हम लोगों को एक ऑप्शनल सब्जेक्ट होता रहता था कि हिंदी लो या फिर IT लो या फिर मराठी लो, इन तीनों में से कोई एक लेना ज़रूरी रहता था। तो मैंने स्टार्टिंग में मुझे IT मिल रहा था, बट फिर भी मैंने IT को छोड़ के मैंने हिंदी ले लिया था, because मेरा हिंदी बहुत ज़्यादा अच्छा था। तो मैंने सोचा कि चलो हिंदी ले लूँगी, थोड़ा और अच्छा मार्क्स आ जाएगा। तो ये सोच के मैंने हिंदी लिया था, जो कि अच्छा डिसीजन था। मुझे उस टाइम पर मेरे इलेवन ट्वेल्थ में मुझे नाइन्टी फाइव मिला था, जो कि मेरे पूरे कॉलेज में सबसे ज़्यादा मार्क्स था हिंदी के अंदर, ठीक है।
तो वो तो मुझे नहीं बताना आपको, मुझे ये बताना था कि हमें उसमें एक टॉपिक होता था, रस होता था, ठीक है। सो वही रस जो है ना वो यही पूरे नौ रस है, ठीक है, वही ये नौ रस है। इन सारे नौ रस का मीनिंग क्या होता है बच्चों कि वो जब अपना क्लासिकल डांस परफॉर्म करते हैं, वो जब अपने आर्ट को परफॉर्म करे ना, उस आर्ट को परफॉर्म करते टाइम, ठीक है, जो थिएटर परफॉर्म करते हैं, क्लासिकल थिएटर आर्ट परफॉर्म करते हैं या फिर वो डांस परफॉर्म करते हैं, तो उस टाइम पर, या फिर अगर वो म्यूजिक परफॉर्म करते हैं तो उस म्यूजिक के अंदर ये चीज़ें होती है। तो जब भी वो डांस परफॉर्म करते हैं तो उस डांस के अंदर उनके जो फेस एक्सप्रेशंस होते हैं ना, वो एक्सप्रेशंस उस टाइम पे बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं और उन्हीं सारी चीज़ों को देखना है, ठीक है। चलो, सो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं श्रृंगार रस। श्रृंगार रस का मतलब क्या हो जाएगा बच्चों? श्रृंगार रस का मतलब हो जाता है एक तरह का लव, ठीक है, एक तरह का प्यार, ठीक है, जो उस टाइम पर वो परफॉर्म करते टाइम उनके फेस पे दिखना चाहिए। एक तरह का उनके जो देखते उन्हें देखोगे ना तो एक अट्रैक्शन सा लगे कि वाओ, ठीक है, इस तरह का सुंदर सा लगे, ठीक है, जो वो लव, जो प्यार दिखता है उस टाइम पर उस चीज, ठीक है, वो चीज़ क्या होता है उनके फेस पे दिखता है वो चीज़, ठीक है। सो उसे उस उस टाइम पर उन्हें लाना ज़रूरी होता है। Then उसके बाद आ जाता है हास्य रस। उनके कोई भी परफॉर्मेंस से, ठीक है, उनको वो जो परफॉर्म कर रहे हैं, अगर वो हास्य वाला परफॉर्मेंस है तो उन्हें देखकर लोगों के अंदर ऐसी खुशी वाली फीलिंग आनी ज़रूरी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं विभत्स रस। विभत्स रस क्या होता है बच्चों? एक तरह का ना बोलते हैं ना, आ, जैसे अगर आपको कोई चीज़ को देख रहे हो तो थोड़ा सा अजीब सा ऐसा अलग सा फील होता है ना, उस चीज़ को बोलते हैं विभत्स, ठीक है। उसके बाद आ जाता है रौद्र रस। रौद्र रस का मतलब क्या होता है? रौद्र एकदम ज्यादा गुस्सा, ठीक है, रौद्र रस मतलब एकदम ज्यादा गुस्सा। जो आप वो वो जो क्लासिकल परफॉर्म भरतनाट्यम देखोगे या फिर आप उस तरह के जो डांस अगर आप देखोगे, उनमें से कोई भी डांस अगर आप देखोगे तो उस डांस डांस करते टाइम उनका जो फेस का एक्सप्रेशन होता है ना, कभी-कभी एकदम रौद्र वाला होता है, कभी-कभी एकदम हंसी वाला होता है, कभी-कभी एकदम शांत वाला होता है, कभी-कभी उन बहुत लवी सा प्यारा सा फेस हो जाता है, ठीक है। सो इस तरह की चीज़ें उनके परफॉर्मेंस पे दिखाई देती है, ठीक है। उसके बाद करुणा। करुणा मतलब उनकी जो प्यारी सी भावना होती है, जो सैड पना, जो उनकी जो अंदर का जो बोलते हैं ना सैड पना जो होता है ना, उस चीज़ को, ठीक है, वो उसी चीज़ को कहा जाता है। वीर रस। वीर रस मतलब एकदम वीरता वाला, मतलब एकदम जो डेयरिंग टाइप का चीज, डेयरिंग टाइप की चीज़ें उसमें दिखाई देती है, ठीक है। उसके बाद हाँ, भयंकर रस। भयंकर रस मतलब कि एकदम डरावना सा, ठीक है, भयंकर रस का मतलब क्या होता है, एकदम डरावना सा, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारा अद्भुत रस। अद्भुत रस मतलब कि इतना सुंदर परफॉर्मेंस, जो भी आर्ट परफॉर्म कर रहे, थिएटर परफॉर्म कर रहे या फिर डांस परफॉर्म कर रहे, तो उनका जो वो क्लासिकल सेटअप है, उनका जो ये सब कुछ है, गेटअप है, उस चीज़ को देखकर बस आपको ऐसा लगना चाहिए कि वाह।
ठीक है। उसके बाद शांत, शांत का मतलब सभी को पता है कि शांत, एकदम मन जो शांत करके जो इस तरह की शांतता वाली जो चीज़ें होती है उसे हम लोग शांत रस कहते हैं, ठीक है। इस चीज़ को याद रख लेना। अगर आप, आपका टेंथ हो जाएगा तो आप लोग भी इलेवेंथ या ट्वेल्थ में जाओगे तो आपको एक ग्रामर का पार्ट रहेगा, ये जो है ना ये सारा ग्रामर है, ठीक है। अभी आप लोग को अगर सुन के आराम से इजीली समझ में आ जाएगा ना तो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है, ठीक है। ग्रामर का पार्ट है इलेवेंथ ट्वेल्थ वालों के लिए, ओके। चलो I hope so इतना सभी को बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि ये सारी चीज़ें क्या होती है, ठीक है। अब यही क्या है, यही सारी चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन है, यही सारी चीज़ों को मिलाकर जो कोई परफॉर्मेंस किया जाता है उसे ही क्या कहते हैं, क्लासिकल परफॉर्मेंस, ठीक है। एकदम हाई क्लास का परफॉर्मेंस होता है, बहुत ही सुंदर परफॉर्मेंस होता है, वो भी क्या है हमारा एक ट्रेडिशनल आर्ट है, बट उसके अंदर हमें बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने, ठीक है। ये भी एक तरह का रूल्स एंड रेगुलेशंस है जिसे फॉलो किया जाए, ठीक है। चलो I hope so सभी को बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा, ओके। चलो तो यही सारी चीज़ें वो क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं। साथ ही साथ इसके अंदर बहुत सारे म्यूजिक्स को ऐड किया जाता है, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स को यूज़ किया जाता है। बहुत सारे लोग इस इस टाइम पर इंस्ट्रूमेंट्स को प्ले करते होते हैं, जैसे बांसुरी का हो गया या फिर पियानो हो गया, गिटार हो गया, फिर और क्या होता है, तबला जो होता है वो हो गया, ढोल होता है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें। वो सारी चीज़ों को परफॉर्म करने के लिए भी बहुत सारे अलग अलग स्पेशलिस्ट लगते हैं जिन्हें जिन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से उस चीज़ को सीखा होता है, उस चीज़ के अंदर मास्टरी गेन किया होता है, ठीक है। सो इंस्ट्रूमेंट प्ले करना भी बहुत ज़्यादा अच्छी बात होती है, अगर आप लोग को आता है तो आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। तो कोई भी अपने, अगर आपके अंदर कोई भी आर्ट है तो उसे लेके जाओ, ठीक है। आर्ट एक आर्ट है, पूजा है पूजा, ठीक है। तो उसी में there are two main branches in the Indian classical music. Classical music के अंदर भी बच्चों दो ब्रांचेस होते हैं, ठीक है। कौन से दो ब्रांचेस होते हैं बच्चों? यहाँ पर आ जाता है सबसे पहले हमारा जो क्लासिकल म्यूजिक है उसके दो ब्रांचेस हो जाते हैं। कौन से दो ब्रांचेस हो जाते हैं? Hindustani music and Carnatic music, ठीक है, कर्नाटिक म्यूजिक, ठीक है। ये दोनों भी एक तरह का हमारा क्लासिकल म्यूजिक ही है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है इन दोनों के अंदर। अब जो ये क्लासिकल म्यूजिक, जो हिंदुस्तानी जो हमारा म्यूजिक है, उस हिंदुस्तानी म्यूजिक के अंदर भी आप समझ सकते हैं कि इसके अंदर भी क्या हो जाता है, शास्त्रीय संगीत, मतलब जो आ, पूरा जो किसे कहते हैं हम लोग, जो क्लासिकल सॉन्ग होता है, ठीक है, जो क्लासिकल एकदम प्रॉपर क्लासिकल होता है उसे हम लोग शास्त्रीय संगीत कहते हैं। और जो थोड़ा सा फोक की तरफ होता है, मतलब कि जिसके अंदर अगेन रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते, जो वो उसे हम क्या कहते हैं, सेमी शास्त्रीय, सेमी क्लासिकल म्यूजिक, ठीक है, उसे उपशास्त्रीय संगीत कहा जाता है, ठीक है, उपशास्त्रीय, ठीक है। क्या होता है, क्लासिकल और सेमी क्लासिकल। क्लासिकल को हम क्या कहते हैं, शास्त्रीय संगीत। सेमी क्लासिकल को हम क्या कहते हैं, उपशास्त्रीय, ठीक है, उपशास्त्रीय संगीत, ठीक है। जो शास्त्रीय संगीत होता है वो आप लोगों ने देखा होगा कि ज्यादातर उसे बैठकर।
बहुत ही शांत तरीके से, बहुत ही प्यार से उसे परफॉर्म किया जाता है। नी सा गा मा प ध नी सा, इस तरह वाला जो सॉन्ग्स होते हैं ना, उसे ही हम लोग कहते हैं शास्त्रीय संगीत, ठीक है। वो मुझे आता नहीं है बिल्कुल भी, तो मत सोचना मैं, और अगर आपको आता है तो ऐसा मत सोचना कि मैंने मजाक उड़ाया, मैंने आप लोगों को बताया है सिर्फ कि हाँ वो आ, सा नी सा रा गा मा प ध इस तरह की जो चीज़ें होती है वो उसके अंदर आ जाता है, ठीक है। और फोक के अंदर थोड़ा सा उससे डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। वो भी हमारा ट्रेडिशनली है बट वो थोड़ा सा उससे अलग हो जाता है, ठीक है, समझा इतना। उसी तरह से ऐसे बहुत सारे ब्यूटीफुल ब्लेंड्स है जो कि म्यूजिक, वोकल हो गया, उसके साथ साथ बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स का प्ले हो गया, डांस का परफॉर्मेंस हो गया, इन सभी वेरियस डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को मिलाकर बहुत सारी अलग अलग नई नई चीज़ें बनाई जाती है, ऐसे नए नए परफॉर्मेंस किए जाते हैं। ऐसे कुछ बहुत सारे परफॉर्मेंस है जो कि इंडिया के अलग अलग स्टेट के अंदर अलग अलग तरह तरह से किए जाते हैं। जैसे अगर हम लोग एक नॉर्थ इंडिया का अगर हम लोग ने एग्जाम्पल ले लिया, नॉर्थ इंडिया का अगर आपने एक एग्जाम्पल ले लिया तो नॉर्थ इंडिया के अंदर क्या परफॉर्म किया जाता है बच्चों? नॉर्थ इंडिया के अंदर कथक डांस जो होता है वो स्पेशली परफॉर्म किया जाता है। मैंने आप लोग को अभी अभी बताया ना, कथक डांस हो गया, फिर भरतनाट्यम डांस हो गया, तो ये सारी चीजें क्या है, ये एक तरह का क्लासिकल डांस है, ठीक है, जो कि उस जगह के ट्रेडिशन को बता रहा है, ठीक है। चलो, सो कथक डांस कहाँ का हो जाता है? नॉर्थ इंडिया का पार्ट हो जाता है, नॉर्थ साइड में कथक डांस को परफॉर्म किया जाता है। उसके बाद आ जाता है हमारा लावणी। लावणी अगर आप महाराष्ट्र के हो तो आपको ज़रूर से पता होगा, मैं मराठी नहीं हूँ बट मैं बचपन से महाराष्ट्र में रही हूँ तो मैंने देखा है ये परफॉर्मेंस, बहुत ही सुंदर होता है ये डांस। अगर आप मराठी हो तो आपको तो ज़रूर से आता ही होगा, ठीक है। तो महाराष्ट्र का ये कौन सा डांस है? <laughs> एच कहाँ पर चले गया? ओके, चलो। सो महाराष्ट्र का डांस क्या है? महाराष्ट्र का जो ट्रेडिशनल, उनका जो उनके स्टेट को रिप्रेजेंट करता है, इस महाराष्ट्र को रिप्रेजेंट करता है, वो डांस कौन सा है बच्चों? लावणी डांस है, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं। उसके बाद आ जाता है ओडिसी डांस। ओडिसी डांस कहाँ का डांस है? ओडिशा का डांस है, ठीक है। उसके बाद भरतनाट्यम, जो कि हम कब से उस चीज के बारे में बात करें, भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का है। कहाँ का है? तमिलनाडु का है। उसके बाद आ जाता है हमारा कथकली डांस, ठीक है। कथक डांस आपने सुना होगा ना, कथकली डांस जो होता है वो कहाँ का होता है? केरला का होता है, ठीक है। सो इस तरह के बहुत सारे अलग अलग स्टेट्स हैं, और भी बहुत सारे स्टेट्स होंगे जिनके पास अलग अलग और भी डांसेस होंगे, ठीक है। सो वो क्या कर रहे हैं, वो एक तरह का क्लासिकल डांस रिप्रेजेंट कर रहे हैं, परफॉर्म कर रहे हैं। तो यही सारे क्या है, बहुत सारे क्लासिकल डांसेस। ओके, चलो I hope so सभी को बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि हमने अब तक कौन कौन से टॉपिक्स को कंप्लीट किया हुआ है। यहाँ पर हमारा परफॉर्मिंग आर्ट का कुछ पार्ट कंप्लीट हो रहा है, इसी के साथ साथ और भी कुछ अलग अलग चीज़ें हैं जो कि हमें नेक्स्ट लेक्चर में फाइनली कंप्लीट करना है और हमारा चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। ओके, चलो I hope so सभी को समझ में आया होगा, और अगर कुछ भी डाउट है तो आप मुझे कहाँ पर मैसेज कर सकते हैं, इंस्टा पर मेरे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। चलो सो तब तक के लिए बाय बाय। जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर से करना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब भी करना और सारे दोस्तों को शेयर तो ज़रूर से करना। ओके चलो बाय।